हेलो दोस्तों, this is Prem Sodhani coming up with the next round of News Simplified. आज के इस News_Simplified में हम बात करने वाले हैं sugarcane industry की, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी फेयर एंड Remunerative Prices को एक हाइक दिया है, तो हम इसके बारे में ही इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि sugarcane प्रोडक्शन के लिए क्या कंडीशंस चाहिए। सेकेंड थिंग हम देखेंगे pricing मैकेनिज्म कैसे तय करती है सरकार, और थर्ड थिंग हम बात करेंगे कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं इस पर्टिकुलर सेक्टर में। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं क्वेश्चन से। जो फेयर एंड Remunerative Prices सरकार ने बढ़ाए हैं, they are recommended by which of the following body. तो आपको आंसर करना है cabinet committee on economic affair, sugarcane mill association, या फिर commission on agricultural cost and prices, and last option is ministry of industry and commerce. तो इन चारों में से आपको ऑप्शन बताना है, कमेंट करके सेक्शन में बताइए, और वीडियो के लास्ट में मैं आपको इसका आंसर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करते हैं sugarcane के प्रोडक्शन के लिए क्या कंडीशन चाहिए होती है। तो sugarcane जो है वो एक तरह से आप मान लीजिए ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल क्रॉप है, यानी इसके प्रोडक्शन के लिए जो ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है that must be between 21 to 27 degree centigrade, and the rainfall जो चाहिए होता है that must be between 100 to 150 centimetre, यानी कि ट्रॉपिक्स के आसपास ये फसल काफ़ी अच्छी होती है। बट इनके साथ साथ कुछ और भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, जैसे रेनफॉल को लेके ये जो क्रॉप है काफ़ी सेंसिटिव है। अगर ज़्यादा रेनफॉल हो जाएगा तो डेफिनेटली जो सुक्रोज कंटेंट है वो इसमें कम हो जाएगा। अगर कम रेनफॉल होगा तो इसका जो फाइबर है वो बढ़ जाएगा, यानी मोलासे एंड बेगासे बढ़ जाएंगे और शुगर प्रोडक्शन कम होगा, यानी रेनफॉल को लेके ये काफी सेंसिटिव है। द सेकेंड थिंग is कि यहाँ पे मैच्योरिटी पीरियड जो है इसका थोड़ा लॉन्गर होता है, यानी 10 टू 12 मंथ्स आप मान सकते हैं मैच्योरिटी पीरियड होता है। इसके बाद इसको फ्रॉस्ट कंडीशंस बिल्कुल नहीं चाहिए होती हैं, फ्रॉस्ट जैसे ही होगा तो sugarcane का प्रोडक्शन कम होगा, राइट। तो ये तो आपको कंडीशन समझ में आ गई होंगी। जैसे ही आपको ये कंडीशन समझ में आई तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इंडिया में कहाँ कहाँ पे ये ग्रो हो सकता है, तो हम उसकी भी बात करेंगे। अब बात करते हैं कि जो industry होती है इसकी वो कहाँ पे कैसे डिपेंड करेगी। तो सबसे पहले बात करें जो sugarcane का प्रोडक्शन होगा उसमें वेट बहुत ज़्यादा लूज होता है, यानी कि ओनली 10% ही आपका शुगर एक्सट्रैक्ट होगा जितना आप sugarcane ले जाओगे। यानी 100 केजी अगर आप sugarcane ले गए तो उसमें से मात्र 9 से 10 किलो ही शुगर प्रोड्यूस होगी। तो जो industry है वो डेफिनेटली जहां रॉ मटेरियल होगा वहां पे जाएगी, क्योंकि इस रॉ मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करना एडवाइजेबल नहीं होगा, क्योंकि ये एक वेट लूजिंग industry है। And the second factor is कि within the period of 24 hours you have to crush that down, मतलब जो sugarcane आया है उसको आपको क्रश करना होगा, अदरवाइज द सुक्रोज कंटेंट जो है that will decline with the time, मतलब धीरे धीरे वो कम होता जाएगा और आपका शुगर एक्सट्रैक्शन कम होता जाएगा। So these two are the primary reasons कि ये जो industries हैं रॉ मटेरियल के पास क्यों होती हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर हम बात करें कि ये जो industry है हमारी, ये पहले नॉर्दर्न इंडिया में थी, जैसे कि यूपी, पंजाब, यहाँ वाले एरिया में ज़्यादा थी, but with the time now they are shifting towards the southern India. तो ऐसा क्यों है, तो उसको समझने से यहाँ पे पहले देख लेते हैं कि क्या कंडीशंस हैं, क्या ट्रेंड है जो सादर्न इंडिया में ज़्यादा सपोर्टिव हैं in case of sugarcane. तो सबसे पहला है कि जो हमने देखा कि tropical conditions are required for this production, sugarcane production, यानी कि जो टेम्परेचर एंड रेनफॉल था वो सदर्न इंडिया में ज़्यादा सूटेबल है क्योंकि वो ट्रॉपिक्स के पास है या सब ट्रॉपिक्स में आता है। तो this is the first thing and इसी की वजह से शुगर कंटेंट जो सदर्न इंडिया में गन्ना प्रोड्यूस होता है उसमें ज़्यादा है as compare to UP and Punjab, number one. Number two, हमने देखा कि जो हार्वेस्टिंग सीजन होती है वो सदर्न इंडिया में ज़्यादा लंबी होती है, यानी कि जो नॉर्दर्न इंडिया के पार्ट्स हैं वहाँ पे ये सीजन छोटी होती है, शॉर्ट ड्यूरेशन की होती है, इसलिए जो मिल्स होती हैं वो साल में ज़्यादातर बंद रहती हैं, सिर्फ तीन या चार महीने ही काम करती हैं। So that is the reason why mills are now shifting towards the southern India. अब हम बात करें next, that is cooperative sector. अगर कोऑपरेटिव सेक्टर की बात करें तो जो मिल्स हैं, sugar mills हैं, they are mostly comes under this particular sector, cooperative sector. And ये जो कोऑपरेटिव सेक्टर है ये सदर्न इंडिया में ज़्यादा पावरफुल है या ज़्यादा स्ट्रेंथन है as compare to the northern India, right. तो इसलिए भी वहां पे शिफ्ट हो रही है। और लास्ट अगर ऑप्शन की बात करें, लास्ट फैक्टर की बात करें, जो यूपी एंड पंजाब में industries हैं, मिल्स हैं, वो पुरानी टेक्नोलॉजी यूज करती हैं, जबकि जो अभी नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं वो नए एरियाज में ले जाई जा रही हैं। यानी कि जो नीचे सदर्न इंडिया है वहां पे जो अब नई मिल्स खुल रही हैं उनके पास नई टेक्नोलॉजी है and this is the reason why the cost of their production is very less when compared to the northern India, number one. Number two, जो अमाउंट ऑफ क्रशिंग होता है उसकी कैपेसिटी भी ज़्यादा है in case of these mills जो सदर्न इंडिया में चली गई हैं। तो आपको ये ट्रेंड समझ में आया। तो ये जो शिफ्टिंग ट्रेंड है आप यहाँ पे समझिए मैप से। पहले these were the two main areas, मतलब जो ईस्टर्न वाला यूपी है that was the important area. After green revolution ये जो है इस एरिया में शिफ्ट हो जाता है, यानी कि western UP and Punjab area, right. And इसके बाद अभी धीरे धीरे ये जो industries हैं वो ज़्यादातर शिफ्ट हो रही हैं इन these areas, because हमने बताया कि टेम्परेचर भी यहाँ पे ऑप्टिमम है, रेनफॉल भी ऑप्टिमम है, या यूं कहें कि ये ट्रॉपिक एरियाज के काफ़ी पास हैं, तो इसलिए यहाँ पे सारी industry शिफ्ट हो रही है। तो आपको ये फैक्टर समझ में आ गए होंगे। अब हम बात करें pricing की कि कैसे यहाँ पे प्राइस डिसाइड होता है। तो प्राइस डिसाइड होने से पहले थोड़ा पीछे चलते हैं, 2009-10 से पहले कैसा होता था। तो 2009 एंड 10 में उससे पहले central government एक प्राइस डिक्लेयर करती थी, that was statutory minimum price, मतलब इतना जो प्राइस है ये तो आपको फार्मर को देना ही होगा, मिल ओनर्स को देना ही होगा, उसके साथ 50% ऑफ the profit जो है वो भी इसको देना होगा फार्मर को, right. So the minimum, statutory minimum price for example पंद्रह सौ रुपए डिक्लेयर किया गया, तो जो प्रॉफिट है मान लीजिए हंड्रेड रुपए हुआ, तो फिफ्टी रुपीज जो प्रॉफिट है that should come to the farmer, that means this was the fifty rupees included with this price, statutory minimum price. तो ये होता था central government का formula. लेकिन ये जो फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट का कंपोनेंट था ये जनरली फार्मर को नहीं दिया जाता था, Because of some reasons. Mill owners कहते थे हमें कोई प्रॉफिट नहीं होता, तो इसलिए ये वाला कंपोनेंट नहीं जा पाता था। तो फार्मर्स के लिए सरकार ने फिर नया formula लाया, 2009-10 से पहले की बात है ये। अब नया formula लाया गया जिसमें एक प्राइस डिसाइड किया गया, that is fair and remunerative price. मतलब ये जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है फार्मर की, उससे कुछ ऊपर सरकार ने एक FRP डिक्लेयर कर दिया कि इससे नीचे फसल नहीं खरीद सकते मिल ऑनर्स, यानी ये मिनिमम प्राइस आपको देना होगा, ऐसा central government डिक्लेयर करती है। और ये central government को जो है रिकमेंड करती है commission on agricultural cost and prices, that is CACP। तो ये डिसाइड करता है, central government इसको अनाउंस करती है, and that is the minimum price, FRP is the minimum price जिसपे मिल ऑनर को वो जो sugarcane है वो खरीदना है, यानी इससे नीचे वो नहीं खरीद सकता। बट यहाँ पे एक और पॉइंट आता है कि जब जैसे मान लीजिए this is the FRP declared by the central government, so एक और प्राइस डिक्लेयर करती है state government, that is state administrative prices, state administrative prices, ठीक है, SAP। तो SAP जो है वो जनरली हाई होता है when it compare to the, it is compare to the FRP, यानी central government ने डिक्लेयर किया ये FRP, State ने डिक्लेयर किया कि नहीं SAP है, that is state administrative price, ये इतना होगा। तो यानी अब मिल ऑनर को इस प्राइस पे कम से कम फसल खरीदनी पड़ेगी, उससे नीचे नहीं खरीद सकता। तो ये जो ड्यूअल pricing पॉलिसी है इसके चलते मिल ऑनर्स जो है काफी अपोज करते हैं। एक तो FRP बढ़ता है, ऊपर से SAP कई बार State government बढ़ा देती है, तो जिसके चलते मिल ऑनर जो है काफी प्रॉब्लम में आते हैं। So this is the pricing mechanism. यानी अब आपको एक चीज समझ में आई होगी कि FRP से नीचे गन्ना नहीं खरीदा जा सकता, और इन केस ऑफ SAP अगर वहां पे डिक्लेयर्ड है तो SAP से नीचे नहीं खरीद सकते, राइट। तो ये है pricing मैकेनिज्म। अब बात करते हैं कि और क्या-क्या प्रॉब्लम है इस industry में। तो पहला हमने समझ लिया ड्यूअल pricing पॉलिसी, इसके चलते मिल ऑनर्स काफी अपोज करते हैं क्योंकि FRP, SAP इन दोनों से काफी उनको सफर करना पड़ता है और उसके साथ लॉसेज भी उनके चलते रहते हैं। सेकेंड प्रॉब्लम इज कि यहाँ पे 20% इनको अपना जो प्रोड्यूस है that is sugar, that must be packed in jute bags. Jute के जो बैग होते हैं उसमें पैक होनी पड़ेंगी, और जूट का बैग ना सिर्फ महंगा होता है बल्कि वाटर रेजिस्टेंट नहीं होता, जिसके चलते शुगर भी खराब होती है। The third important factor that is कि जो रिजर्व्ड, जो केन प्रोडक्शन एरिया है वो पर्टिकुलरली रिजर्व्ड होता है। For example this is the cane production area and ये सिर्फ एक मिल के पास होता है, यानी कि यहाँ पे जो भी फार्मर्स होंगे वो सारे सिर्फ एक ही मिल को बेच सकते हैं, that is the cane reservation area for that mill. और दूसरा यहाँ पे मिनिमम दो मिल के बीच में डिस्टेंस भी डिसाइडेड है, that must be minimum 15 kilometre. So these are the two provision, cane reservation area and minimum distance criteria. इससे क्या होता है, थोड़ा सा कंपटीशन वाली फीलिंग यहाँ पे कम हो जाती है, and that is the reason कि यहाँ पे जो फार्मर्स हैं या फिर मिल ओनर्स हैं दोनों को दिक्कत आती है। नेक्स्ट अगर बात करें ट्रेड पॉलिसीज की, तो इंडिया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो ट्रेड पॉलिसीज हैं specially in this particular sector, तो इंडिया जो है अराउंड 17% ग्लोबल जो प्रोडक्शन होता है शुगर का वो करता है, लेकिन एक्सपोर्ट में अगर आप शेयर देखेंगे तो that is hardly 4%। तो इससे ये दिखता है कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है इंडिया का स्पेशली इन शुगर, दैट इज़ हाईली स्क्यूड और वहाँ पे कुछ जो कोटाज हैं, जैसे क्वांटिटिव कोटा लगे हुए हैं, तो रेस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड हैं काफ़ी सारे, तो जिसके चलते भी ये सेक्टर काफ़ी नुकसान में है। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे हमारे पास टेक्निक और जो मशीनरी है वो मोस्टली पुरानी है, जिसके चलते हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी ज़्यादा आती है, प्लस जो हम एक्सट्रैक्ट कर पाते हैं शुगर उसका कंटेंट भी कम होता है। सो ये सारी प्रॉब्लम्स ये industry अभी फेस कर रही है। तो I hope आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन था कि फेयर एंड Remunerative Prices कौन रिकमेंड करता है, देन आंसर मस्ट बी, आपको मैंने बताया है कि commission on agricultural cost and prices जो है वो रिकमेंड करता है गवर्नमेंट को, and then government decide, central government decides what should be the FRP, ठीक है। और ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर में। I hope आपको ये सारा क्लियर हो गया होगा। हम इन सभी प्लेटफॉर्म पे आपके लिए मौजूद हैं, आप हमें वहाँ पे जाके कनेक्ट कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं और इस वीडियो को शेयर एंड लाइक जरूर करें। Thank you very much for watching this video.